हैलो गाइज मैं इतिन स्वागत आपका मेरे यूटूब चैनल में मैंने यूटूब पे काफी सारी वीडियो देखी है जिसमें कोई बोलतायए में फांच मिनट में फांपनेड बनाना शिक्गे बट बांच मिनट में आप सिम्पल सा थमनेल लेवल का और HD quality में create कर पाओगे और अपने चैनल को जल्दी से जल्दी ग्रो कर पाओगे सबसे पहले हम Google Play Store पर जाएंगे और वहां से इससे क्या होगा इससे हमारा थमनेल HD quality में create होगा फिर हम जाएंगे फोर्थ नंबर वाड़े option पर सबसे पहले option पर जाएंगे color हमें color के दो option मिल जाते हैं पहले से हम normal color change कर सकते हैं देखो मेरे पास कितने सारे color कोई भी change कर सकते हैं नंबर दो पर मिलता है नीचे वाला gradient color यहां पर भी मेरे पास बहुत सारे gradient double color बना रखे हैं मैंने यह मिल जाते हैं और अगर आप अपना खुझ से color बनाना चाहते हैं तो यहां side में plus का button है इस पर click करेंगे उसके बाद हमें कुछ ऐसा आ जाएगा दो color इसके बाद हम सबसे side वाड़े पर click करेंगे और नीचे color पर कर देंगे color के बाद यहां से हम कोई भी color select कर लेंगे मैंने यह कर लिया है उसके बाद यहां से OK कर देंगे जितना मर्जी लेना है फिर यहां side में यह arrow सा दिख रहा है इस पर click करेंगे फिर हम color पर click करेंगे इसको थोड़ा मैं red color कर देता हूँ यह थोड़ा में को जच्ट नीरा इस हैं उपर से भी कर सकते हैं हम side में से भी कर सकते हैं यह साथ वे 5-6 option है ना इसे सारा कुछ ही हो जाता है ठीक है इसके बाद देख लो आप एक एक आप सारे option एक एक करके try कर लेना उसके बाद यहां से नीचे से भी इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं ऐसे आप अपना कोई भी color बना सकते हो बट आपको जो अच्छा लगे वो color select कर लेना और बना लेना बट मुझे यह color अच्छा नहीं लग रहा बट मैंने पहले बनाया हुआ है इस color का यूज़ करूँगा मैं और ok कर देंगे ok करने के बाद हम third number पे जाएंगे और draw वाले pencil पे click करेंगे उसके बाद हम fill inside करेंगे और यहां से कोई सा भी यह color choose करेंगे मैंदे वैसे white और black अच्छे होते हैं मैं white choose कर लिया है white color लेने के बाद हम कुछ pen से ऐसे draw कर लेंगे पूरा चारों तरफ से और यह ok कर देंगे ok करने के बाद यह कुछ मेरे पास png की तरह अलग से एक paper आ जाएगा इसको हम कम ज्यादा और छोटा बड़ा जहां पर भी हम रखना चाते हैं वहां पर रख लेंगे उसके बाद देखो मैंने थोड़ा और थोड़ा और बड़ा कर लिया आपको जितना चाहिए उतना कर सकते हो आप उसके बाद हम इसको OK कर देंगे OK करने के बाद हम पलस की आइकन पर क्लिक करेंगे पलस की आइकन पर क्लिक करने के बाद हम यहाँ पर कोई भी टैक्स लिख सकते हैं जो हमें टैक्स लिखना है हम यहाँ पर लिखेंगे professional thumbnail कैसे बनाए तो हम पहले लिखेंगे यहां पर professional, learn कर देंगे फिर ok कर देंगे उसके बाद हम इसको उठाके इस side रख देंगे इसको side में से पकड़के हम छोटा बड़ा भी कर सकते हैं देखो यहां से जितना आपकी मर्जी है उतना बड़ा कर सकते हैं जितना आपको अच्छा लगे उसके बाद हम यहां यह डबल टी के से भी बड़ा कर सकते हैं जितना चाहे और छोटा भी कर सकते हैं यहां से भी यह दो option है बड़ा छोटा करने के उसके बाद के बाद हम fontपे जाएंगे fontपे जाने के बाद बड़े सारे font है इसमेंसे कोई सぁब ऑद सलेक्ट कर लेंगे जो आपको अच्छा लगdar font líploys और हम ok कर देंगे उसके बाद थोड़ा ऊपर करेंगे यह spacing वाले option पे इस से हम अपने word के बीच में थोड़ा सा space दे सकते हैं उसके बाद हम चलते हैं ऊपर चलेंगे इसका color change करेंगे इसमें हमारे पास बहुत सारे color हैं आपको जो अच्छा लगे जो आपको best लगे वो color choose कर लेना मैंने black color ले लिया है black color लेने के बाद इसके नीचे आएंगे हम थोड़ा स्टॉक पे आएंगे स्टॉक पे हम ओके करके इधर से भी हम कोई सा भी color choose कर सकते हैं जो इसमें अच्छा लगे स्टॉक से देखो मैंने white color ले लिया है white मेरे को इसमें अच्छा लगा तो मैंने white ले लिया है आपको जो अच्छा लगे आप वो ले लेना उसके करने के बाद तो के कर देंगे उसके बाद हम आएंगे सेड़ों पर सेड़ों पर भी हम ऐसे ही इसकी सेड़ों बना सकते हैं जो अच्छी लगे आपको वही बनाना मेरे को जो अच्छी लगी मैं भी वही बना रहा हूं मैंने इसकी सेड़ों ले लिए है ज़ल के बाद हम इसको कॉपी करेंगे हम इसकी एक और कॉपी ले लेंगे हम इसमें लिखेंगे थमनेल कि तो थो आमने यहां पर लग देते हैं थमनेल के तैंगे तो न्योंज करतें फिर औक लिख object कर देंगे के थमनेल thumbnail में भी हम ऐसे ही करेंगे पहले इसका color change करेंगे मैंने red color ले लिया उसके बाद ok ok करने के बाद नीचे से stock पे जाएंगे stock पे भी इसमें से black या white color लेंगे black color ले लिया है black color black color ले ले लेते हैं black या white इसको कम ज़्यादा कर लेते हैं इसको थोड़ा सा और बढ़ा कर लिया है हमने थोड़ा सा बढ़ा करने के बाद फिर हम जाएंगे shadow पे shadow पे भी जो आपको अच्छी लगे वो shadow ले ले लेना shadow लेने के बाद shadow लेने के बाद ok कर देंगे हम लेने के बाद हम इसका फॉंट चेंज करेंगे फॉंट मैंने बहुत सारे माई फॉंट पर मैंने बहुत सारे फॉंट डाउनलोड कर रखे हैं मैं इसका कोई फॉंट चेंज कर देता हूं फॉंट चेंज कर दिया यह कुछ अच्छा नहीं लग रहा मैं इसको दूबारे चेंज करता हूँ यहां से माई फॉन्ट पे जाएंगे सबसे नीचे से इंगलिस फॉन्ट है उपर सारे हिंदी फॉन्ट है तो यहां से हम कोई अच्छा सा फॉन्ट ले लेते हैं यहां से हमने रेडियन बलैक लिया पॉन्ट और ओके कर दिया यहां से इसको तोड़ा सा नीचे किया और तोड़ा सा बढ़ा कर दिया स्पेस कर दिया इसके वर्डों के बीच में फिर यहां से फिर से इसको हम कॉपी कर लेंगे कॉपी करने के बाद हम यहां से लिखेंगे कैसे बनाए Hindi में लिखेंगे हम थोड़ा Hindi और English को Mix करके लिखते तो थोड़ा अच्छा लगता है thumbnail थोड़ा अलग सा लगता है तो हम लिखेंगे यहां से कैसे बनाए हमारा यह पूरा बन गया professional thumbnail कैसे बनाए तो यहां से हम इसको थोड़ा बड़ा छोटा करके बीच में कर देंगे इसका भी font change कर देंगे हम जाओके कर दिया इसका भी font change हो गया हम डन कर देंगे उसके बाद एक PNG ले लेंगे मैंने अलग से डाउंलोड कर रहा है उसको थोड़ा सा छोटा करके यहां नीचे ले आएएंगे नीचे आप यहां पर सेट कर लेंगे जहां पर आपको अच्छा लगे आप वहां कर लेना एक और बार इसको कॉपी करेंगे यहां पर लिखेंगे हम शिर्फ पाँच मिनट में हिंदी में लिखेंगे हम हिंदी में तोड़ा अच्छा लगता है शिर्फ पाँच मिनट इसका साइज थोड़ा छोटा करेंगे और हम इसके बीच में रख देंगे बीच में रखने के बाद हम इसका भी कलर चेंज करेंगे इसकी शैडो है इसकी शैडो हमने ब्लैक इसकी सैडो चेंज करेंगे एको काफी सैडो जो अच्छी नहीं लग रही स्टॉक में जाएंगे हम पहले इसका ब्लैक कलर की शैडो करेंगे सेड़ो करने के बाद करकेश करें यहां से बलैक ले लेंगे फिद करकेश यह देको साफb साफ़ दीख रहा है अ अच्छा भी लग रहा है तोड़ा सा पियन जी को ऊपर नीचे मी कर सकते हम उसके बाद इसको ठोड़ा सा बड़ा करेंगे तो के कर देंगे去 हमारा यह रेडी हो गया है अब यहाँ से हम इसको छोड़ देंगे इस पर आ जाएंगे हम यहाँ पर हम सबी को लॉक कर देंगे ताकि हमारा हाथ लगे तो कोई भी चीज हिले नहीं आसे हुष के भाद हम परफ पर फोटू की पrator किलिक करके ऐलरी में जाईंगे डिम्स जांगे अपनी एक फोटो की पी इन जी फोटू की भी नहीं खाए मैंने पहले सिन आहीं अगर आपको वर भी ऊढ़ों कि इसको भी लॉक करदेंगे। को लॉक करने के बाद ये भी आत मारने से आधर अधर हिलेगी निहीं। slut फिर हम इस के स्टॉंग करेंगे स्टॉंग करके इसको भी हम कलर देंगे वाइट हुआ है हुआ है हुआ थोड़ा अच्छा नहीं लग रहा वाइट दिख नहीं रहा है उसके बाद हम इसको सैडो दे देंगे बलैक कलर की बलैक होने के बाद ये भी हमारा इसको भी हम थोड़ा उपर नीचे कर लेंगे थोड़ा इसको ठीक कर लिया हमने उसके बाद इसको भी लोक कर देंगे ऐसके बाद अपी ये ले लेंगे अपनी अपनी तो कि ये दिए को हम पी अजी को भी हम स्टॉक स्टॉक करेंगे श्टॉक में हमने स्टॉक में हम कलर देतेंगे वाइट वाइट कलर अच्छा नहीं लग रहा है इसको हम बलैक देंगे बलैक थोड़ा ज़्यादा कर दिया उसके बाद ओके करने के बाद हम इसको शैड़ो देंगे shadow भी हम black color की shadow दे देंगे इसको अब देखो अलग से पता लग रहा है PNG कितनी अच्छी लग रही है उसके बाद हम थोड़ा इसको adjust करेंगे adjust करने के बाद हम इसको भी lock कर देंगे इसको lock करने के बाद हम पीछे background वाड़ा ले लेंगे बैग्राउंड वाल पी एंजी ले लेंगे इसका हम कलर चेंज करेंगे सिंपल और ग्राडियंट दोनों कर सकते हम मैं यह वाला कलर ले लेता हूं उसके बाद OK कर दिया को वोके करने के बाद हुआ हम फ्रॉम गैरली में जाएंगे और यूटुब का एक लोबे लेंगे लोगो ले लिया मैंने यूटुब कर इसको हम कहां इसको आप अच्छा लगे वहां पे अड़ जस्क कर ले ना मैं इसको कौन मैं लगा देता हूं को मैं यह मैंने इसको कोने में लगा दिया यह मेरा एड़ेस्ट हो गया उसके बाद हम अपने थमनेल को डाउनलोड कर लेंगे सेव टू गैलरी करके और आपका थमनेल बनके त्यार हो चुगा है